हाय एवरीवन, आज हम हिंदी का क्लास लेकर आए हैं। जो हिंदी का क्लास में हमारा है कि गद्य और पद्य में अंतर। ये क्वेश्चन जो है आपको मैट्रिक और इंटर में बार बार पूछता है, बहुत बार पूछा है और ये प्रश्न जो है पाँच नंबर का आता है। तो इसे हम चलें, हम चुटकियों में याद करते हैं। इससे पहले कि हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो देखें गद्य और पद्य में अंतर क्या है। तो देखिएगा, गद्य लिखने वाले को लेखक कहते हैं और इसे लिखने वाले को कवि कहा जाता है, यानी कि पद्य लिखने वाले को कवि कहा जाता है। गद्य पैराग्राफ में लिखा जाता है और पद्य जो है विभिन्न चरणों पंक्तियों में लिखा जाता है। गद्य में प्रासंगिक कथाएँ नहीं होती है और पद्य में प्रासंगिक कथाएँ होती है। गद्य में मानवीकरण नहीं होता है और पद्य में मानवीकरण होता है। गद्य में यति गति तथा मात्राओं की गणना का ध्यान नहीं रखा जाता है और पद्य में यति गति तथा वर्ण मात्राओं की गणना का ध्यान रखा जाता है। बहुत ही आसान तरीक़ों से जो है आप लोगों को ये याद हो जाएगा और हम इसे फिर से दोहरा देते हैं। देखिए, गद्य और पद्य में अंतर क्या कह रहा है कि गद्य लिखने वाले को लेखक कहते हैं और पद्य लिखने वाले को कवि कहते हैं। गद्य लिखने, गद्य पैराग्राफ में लिखा जाता है और पद्य विभिन्न चरणों पंक्तियों में लिखा जाता है। गद्य में प्रासंगिक कथाएँ नहीं होता है और पद्य में प्रासंगिक कथाएँ होती है। गद्य में मानवीकरण नहीं होता है, पद्य में मानवीकरण होता है। गद्य में यति गति तथा मात्राओं का गणना ध्यान नहीं रखा जाता है और पद्य में यति गति तथा वर्ण मात्राओं की गणना का ध्यान रखा जाता है। इसमें जो है एक में सही है और एक में सही नहीं कह रहा है। सिंपल सी वे में आप लोगों को याद हो जाएगी। तो थैंक यू दोस्तों, फिर हम मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।